हेलो फ्रेंड्स, जय हिंद। और आज मैं बताने वाला हूं आपको full review of Realme X7 Max in C dot sixteen update. ये अपडेट करे हुए मुझे ऑलमोस्ट तीन हफ्ते हो चुके हैं और मैं बताऊंगा क्या इसके प्रोज़ हैं, क्या कौन से, क्या आपको करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए और कैसे इसके स्कोर्स हैं, सारा कुछ डिस्कस करेंगे इस वीडियो में। तो उससे पहले आप चैनल बनाए हो तो do hit the like button और सब्सक्राइब टू my channel. और मैं बात करूं इसके सी डॉट सिक्सटीन update के बारे में, तो यहाँ पे यार जो मैंने पहले बताया था स्टार्टिंग में कि बहुत सारे एड्स देखने को मिले, जैसे कि पर्सनलाइज सर्च वगैरह। तो पर्सनलाइज सर्च वगैरह से तो बहुत ही ज़्यादा लोग परेशान हुए थे और साथ ही साथ ये ग्लोबल सर्च भी आ गई थी साथ में। तो ये सब कैसे डिसेबल करना है, कैसे क्या इनको सॉल्व करना है, सबकी वीडियो मैं ऑलरेडी बना चुका हूँ। तो अगर आपने अभी तक वो चेकआउट नहीं करी तो वो चेकआउट कर लेना। बाकी और एक्सपीरियंस वाइज तो मुझे कुछ भी इंप्रूवमेंट देखने को नहीं मिला है। लोग बोल रहे थे Battery Backup इंप्रूव हुआ है, लेकिन पर्सनली मेरे यूज़ में Battery Backup इंप्रूव नहीं हुआ है। एंड में मैं आपको बताता हूँ मुझे कितना Battery Backup मिल रहा है। और रही बात दूसरी चीज़ों की, तो यार एंड्रॉयड थर्टीन update आ चुकी है ऑलरेडी, लोगों ने बहुत सारी अपडेट कर भी ली है। मैं उसको अप्लाई नहीं कर रहा हूँ, वहाँ पे अपडेट नहीं करने वाला हूँ, क्योंकि पता है क्या, अर्ली एक्सेस में Bugs बहुत होते हैं और मैं स्टेबल अपडेट के Bugs से ही परेशान हूँ, तो मैं अभी रिस्क नहीं लेना चाहता। और यहाँ पे आप देख सकते हो जैसे कि ग्लोबल सर्च में जो एड्स आ रहे थे, इसको डिसेबल करने का। और बात करें अब गीक बेंच की, तो गीक बेंच में तो आप देख सकते हो स्कोर्स जो हैं वो स्टेबल हैं, स्कोर्स में कोई दिक्कत नहीं आई है। गीक बेंच का जो हमने टेस्ट किया था उसको भी आप फुल देख सकते हो, उसमें मैंने यही डिस्कस किया है। तो यहाँ पे स्कोर्स में कोई भी प्रॉब्लम नहीं है गीक बेंच के, ठीक है, ओनली ओनली गीक बेंच के। और यहाँ पे मैं आपको पुराने स्कोर्स भी चेक करा दूँ तो पुराने स्कोर्स में आप देख सकते हो सिंगल कोर का ये रहा था, मल्टी कोर का ये रहा था, मतलब ज़्यादा दस बीस पॉइंट्स का ही फ़र्क होगा। यहाँ मल्टी कोर का ज़्यादा था, अब सिंगल कोर का ज़्यादा हो गया है। और बात करें दूसरी CPU Throttle की, तो CPU Throttle में ये पूरा का पूरा थ्रॉटल भयंकर तरीके से हो चुका है। तो आप देख सकते हो कैसा थ्रॉटल आया है। तो थ्रॉटल आया है सिक्सटी नाइन परसेंट। अब सिक्सटी नाइन परसेंट कुछ अच्छा तो नहीं है। यहाँ पे आप देख सकते हो पूरा का पूरा येलो और रेड जोन में चलता रहा है, आ, तो ये काफ़ी ठीक नहीं था। और बात करें इसके Antutu की, तो Antutu स्कोर आपके सामने है सिक्स लाख नाइन्टी टू थाउजेंड, ये भी अच्छा है। हाँ, CPU Throttle कुछ ज़्यादा हुआ था, लेकिन Antutu और गीक बेंच में ये आप देख सकते हो स्कोर्स इसके क्या हैं। तो ऑलमोस्ट मैं कहूँगा कि यार आपको अपडेट करना है तो आप कर सकते हो, नहीं करना है तो मत करो, चिल मारो। अभी एंड्रॉयड थर्टीन आने ही वाला है, तो आप एंड्रॉयड थर्टीन का ही अपडेट करना। ये वाला अपडेट आप स्किप चाहो तो कर सकते हो, एंड पॉइंट पे आपको एंड्रॉयड थर्टीन स्टेबल मिल जाएगा, वो बेटर रहेगा। अब बात कर लें इसकी बैटरी के बारे में, तो बैटरी आपके सामने है। पाँच घंटे का मुझे स्क्रीन ऑन टाइम मिल रहा है, ट्वेंटी परसेंट बैटरी बची हुई थी। तो यही मतलब मेजॉरिटी ऑफ टाइम मुझे यही बैकअप मिल रहा है। लोग बोल रहे हैं कि इसको अच्छा बैकअप मिल रहा है, कुछ इंप्रूवमेंट हुआ है, लेकिन मुझे ऐसे कुछ इंप्रूवमेंट फील नहीं हुआ है। मैं इसको डार्क मोड में यूज़ करता हूँ और बैलेंस्ड रहता है सब कुछ। कुछ मेरा यूज़ एकदम हाई फाई नहीं रहता कि मैं दिन भर गेम खेल रहा हूँ या कुछ। एवरेज यूज़र जैसे यूज़ करेगा वैसे ही रहता है। तो उसमें आप देख सकते हो एक बार मुझे फोर फोर फोर्टी सिक्स मिनट्स का मिला है और दूसरी बार मुझे आप देख सकते हो चार घंटे थे।
और यहाँ पे छब्बीस परसेंट मेरी Battery बची थी। तो इस तरीके का मुझे कुछ बैकअप मिल रहा था यहाँ पे इस अपडेट में, है ना। कुछ मैं आपको ज़्यादा तारीफ़ नहीं करूँगा कि भैया मुझे इतना मिला उतना मिला, जितना मिला मैंने बता दिया आपको। और इम्प्रूवमेंट की बात करें तो इसका इम्प्रूवमेंट यहाँ हुआ है कि इसका जो फाइल मैनेजर का यूज़र इंटरफेस है वो चेंज कर दिया गया है और इसका जो गेमिंग का जो एक इंटरफेस आता है हमें देखने को मिलता है वो थोड़ा इम्प्रूव किया गया है। तो इम्प्रूवमेंट में आपको यही कुछ कस्टमाइजेशंस देखने को मिलते हैं, मतलब जो आप देख सकते हो। बाकी अभी और ओवरऑल बात करें तो यार यही था मेरा पूरा का पूरा ओवरऑल जिस्ट जो कह सकते हैं इस वीडियो का। तो मैं यही कहूँगा कि यार वेट करो, एंड्रॉयड थर्टीन आने वाला है, स्टेबल वर्जन आएगा, अपन अपडेट करेंगे, मस्त रहेंगे। एंड्रॉयड ट्वेल्व ऑलमोस्ट पूरा का पूरा बगी था, इस वजह से ये प्रॉब्लम फेस हुई है। बाकी आप मेरे दूसरे वीडियोस भी देख सकते हो, अगर आपको कुछ एक्सेसरीज बाय करनी है तो डिस्क्रिप्शन में मिलेंगे। मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय, टेक केयर।